तो कहानी की शुरुआत होती है और हमें एक बूढ़े स्पार्टन को दिखाया जाता है जो कि नवजात बच्चों को पहाड़ी पर खड़े होकर चेक कर रहा होता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो जब एक बच्चे का कंबल हटाता है तो वो बच्चा हरे रंग का होता है, जिसके बाद वो उस बच्चे को भी नीचे फेंक देता है। लेकिन अब जब दूसरी बार वो दूसरे बच्चे को चेक करता है तो वो एक लड़की होती है, जिसके बाद वो उसे ले जाकर एक कपल को दे देता है। अब इसके बाद वो एक और बच्चे को चेक करता है जिसके पास पहले से दाढ़ी और सिक्स पैक होते हैं, और ऐसा देखने के बाद बूढ़ा स्पार्टन बहुत खुश होता है, क्योंकि वो बच्चा ही असली स्पार्टन था। अब इसके बाद वो उस बच्चे को अपने पास रख लेता है, जिसके बाद वो उसका नाम लियोनिदास रखता है। अब हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजरने के बाद लियोनिदास बड़ा हो जाता है, लेकिन अभी तक उसकी स्पार्टन बनने की ट्रेनिंग खत्म नहीं हुई थी। यहाँ पर उसको हद से ज़्यादा ट्रेन करने के लिए उस पर बहुत सारे कूड़े बरसाए जा रहे थे और उसे बर्फीले पहाड़ों में भी छोड़ दिया जाता है, जिसके बाद वहाँ पर उसे एक पेंगुइन मिलता है जिसे लियोनिदास मार देता है, जिसके बाद अब वो उसकी खाल पहनकर अपने महल में वापस आता है, जिसके बाद अब सारे लोग उसका बहुत ही स्वागत करते हैं। तभी वहाँ पर मार्गो नाम की एक लड़की आकर उसके लिए खूबसूरत डांस करती है और ऐसा देखने के बाद लियोनिदास काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस्ड हो जाता है और यहाँ पर वो उसे शादी करने के लिए प्रपोज भी करता है। अब इसके बाद ये कहानी तीन साल आगे शिफ्ट हो जाती है, जहाँ पर हम देखते हैं कि लियोनिदास का एक बच्चा भी होता है और उसे ट्रेनिंग दे रहा होता है और वहीं उसके सामने मार्गो भी खड़ी होती है, जो कि अपने बच्चे और अपने हस्बैंड को ऐसे आमने सामने देखकर बहुत खुश होती है। लेकिन तभी वहाँ पर वहाँ का सेनापति आकर लियोनिदास से कहता है कि आपसे एक दूत मिलने के लिए आया है, जिसके बाद अब हम देखते हैं कि लियोनिदास उस दूत से मिलने के लिए उसके पास जाता है, जिसके बाद अब लियोनिदास उस दूत का हाथ पकड़ के मौत के कुएँ के पास लेकर जाता है और उससे पूछता है कि आखिर तुम यहाँ पर क्यों आए हो। तब वो दूत बताता है कि उसे पारसी राजा जायरस ने भेजा है और वो राजा बहुत ही शक्तिशाली है और वो पूरी दुनिया पर राज करना चाहते हैं, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम बिना ही युद्ध किए हार मान लो और उसके सामने अपने घुटने टेक दो। और इसके साथ साथ उसने ये भी कहा है कि तुम्हारे साम्राज्य की औरतों को भी वो काफ़ी खुश रखेगा। अब ये सुनने के बाद लियोनिदास बहुत दुखी हो जाता है और वो अपनी प्रजा की तरफ़ देखने लगता है, जिसके बाद अब वो लात मारकर उस दूत को कुएँ में भेज देता है और इसके साथ साथ कई लोगों को भी उसी कुएँ में ढकेल देता है जिनको वो पसंद नहीं किया करता था। जिसके बाद अब लियोनिदास का सेनापति कहता है कि हमें उस राजा की पावर के बारे में जानने के लिए कुछ बेसूरत जादूगरों के पास जाना पड़ेगा और आगे वो ऐसा ही करते हैं, वो उन जादूगरों से जाकर मिलते हैं और उनके बदसूरत होने के बदले में उन्हें बहुत सारी क्रीम से देता है, जिसके बारे में वो उस राजा के बारे में पूछता है कि क्या वो उस युद्ध में जीत पाएगा या नहीं। यहाँ पर वो जादूगर उसे बताते हैं कि अगर तुमने युद्ध में हिस्सा लिया तो तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा और वहाँ पर तुम कुत्ते की मौत मारे जाओगे। और अब ऐसा सुनने के बाद लियोनिदास अपने महल में वापस आ जाता है, जिसके बाद वो अपने सेनापति से कहता है कि हमें युद्ध के लिए लगभग 300 लोगों की ज़रूरत है, जिस पर उसका सेनापति उसे बताता है कि हमारे पास तो सिर्फ़ दस लोग ही हैं, क्योंकि जायरस का नाम सुनने के बाद आधे सिपाही डर के मारे वापस भाग गए। तभी यहाँ पर लियोनिदास की वाइफ आती है और उसे पेंगुइन की चोंच से बनी एक माला पहनाती है और वो उससे कहती है कि तुम जीत कर ही वापस आना। तभी हम उनके राज्य के गद्दार को देखते हैं जो कि किंग जायरस को मैसेज करके बता देता है कि यहाँ पर लियोनिदास के पास सेना बहुत कम है और वो काफ़ी कमज़ोर है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि लियोनिदास अपनी सेना को तैयार करके नाचते गाते हुए युद्ध के लिए निकल पड़ता है, जिसके बाद अब इनकी सेना एक सकरे रास्ते तक पहुँच जाती है, जहाँ पर वो King जायरस की सेना को बहुत ही आसानी से हरा सकते थे। लेकिन इतना लंबा सफ़र तय करने के बाद वो लोग काफ़ी थक चुके थे, जिसके बाद अब ये लोग एक जगह पर ठहराव लेके जूस पीते हैं। लेकिन तभी इतने में यहाँ पर पर्सन सेना पहुँच जाती है और यहाँ पर उनका सेनापति लियोनिदास को हार मान लेने के लिए कहने लगता है। लेकिन यहाँ पर लियोनिदास उसे युद्ध करे बिना हार मानने से मना कर देता है, जिसके बाद अब यहाँ पर युद्ध होने की घोषणा की जाने लगती है, लेकिन ये लोग युद्ध को चुनौती नहीं देते, बल्कि ये सारी सेना एक अतरंगी डांस कंपटीशन करने को बोलने लगती है, जिसके बाद यहाँ पर यह कंपटीशन लियोनिदास की सेना जीत जाती है, जिसके बाद अब ये सारे लोग पर्सन सेना को पहाड़ से धक्का देकर मार देते हैं और इस खुशी के मौके पर ये लोग बियर पी के इसको सेलिब्रेट करते हैं। अब दूसरी तरफ़ हम महल में मार्गो को देखते हैं, जो कि अपना मसाज करवा रही होती है। तभी यहाँ पर उनकी सेना का एक मेंबर आता है। यहाँ आकर वो कहता है कि महाराज को युद्ध जीतने के लिए और भी सैनिकों की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर मार्गो कहती है कि मुझे तो लग रहा है कि अब तक वो मर चुका होगा, जिस पर वो आदमी कहता है कि अगर महाराज युद्ध हार गए तो ये पूरा साम्राज्य King जायरस का हो जाएगा, जिसके बाद वो आप पर भी कब्जा कर लेगा। अब ऐसा सुनने के बाद मार्गो काफ़ी परेशान हो जाती है और उस आदमी को अगले ही दिन एक सभा बैठाने के लिए कहने लगती है। अब इसके बाद हम लियोनिदास को देखते हैं, जिसके सामने King जायरस आता है, जो कि बहुत ही मोटा और बहुत ही भद्दा किस्म का इंसान था, और वो अपने रस से कूद कर उतरता है तो वो खुद ही गिर जाता है और इस वजह से उसे गुस्सा आती है और वो अपने ही एक सैनिक को मार डालता है। अब इसके बाद King जायरस लियोनिदास से कहता है कि तुम्हें लड़कियाँ और दारू दोनों मिलेंगी, लेकिन तुम इस युद्ध में हार जाओ। लेकिन यहाँ पर लियोनिदास हार मानने से मना कर देता है, जिसके बाद अब King जायरस अपने सबसे खतरनाक योद्धाओं को भेजने लगता है, जिसके बाद यहाँ पर इन दोनों के बीच एक शायरी बोलने की कंपटीशन होती है, जिसके बाद यहाँ पर ये दोनों बारी बारी एक दूसरे के लिए बहुत ही घटिया और बदसूरत शायरी बोलना शुरू कर देते हैं और ये कंपटीशन फिर से स्पार्टन वाले ही जीत जाते हैं। अब अगले दिन हम देखते हैं कि विधानसभा के सारे सदस्य एक जगह पर इकट्ठा होते हैं, जिसके बाद यहाँ पर मार्गो आ जाती है। यहाँ पर वो कहती है कि मेरे पति को जंग में सैनिकों की ज़रूरत है, लेकिन तभी यहाँ पर ट्रैक्टर आकर कहता है कि यह कोई रानी नहीं है और ऐसा सुनने के बाद मार्गो को बहुत ही गुस्सा आता है, जिसके बाद यहाँ पर वो स्पाइडरमैन बनकर उसे मिट्टी में मिला देती है। लेकिन तभी वहाँ पर एक सांसद को ट्रेडर का मोबाइल मिल जाता है, जिसे देखकर वो समझ जाते हैं कि ट्रेडर एक देशद्रोही था, जिसके बाद अब वो मार्गो की मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अब यहाँ पर हम एक सैनिक को देखते हैं जो कि लियोनिदास के पास आता है, जो कि बताता है कि King जायरस को हमारे खुफिया रास्ते के बारे में पता चल चुका है और वो किसी भी वक्त अपनी सेना को लेकर यहाँ तक आ सकता है। अब इतना सुनते ही लियोनिदास उस अंधे सिपाही के पास आता है और यहाँ पर वो उसे अपनी पेंगुइन की चोंच दे देता है और वो कहता है कि इसे रानी मार्गो तक लेकर जाना। लेकिन तभी यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में King जायरस की सेना आ जाती है और यहाँ पर King जायरस लियोनिदास को अपने घुटनों पर गिरने के लिए कहने लगता है, लेकिन लियोनिदास फिर से उसे ऐसा करने से मना कर देता है। अब ऐसा देखने के बाद King जायरस को काफी गुस्सा आता है और वो अपने फोन करके अपनी पूरी सेना को बुला लेता है। लेकिन तभी यहाँ पर हम देखते हैं कि दो आदमी आते हैं और अपने साथ एक ब्लू स्क्रीन लेकर आते हैं। अब ऐसा देखने के बाद लियोनिदास को लगता है कि आखिर ये सब कुछ क्या चल रहा है, लेकिन तभी उस स्क्रीन पर बहुत सारे सैनिक आ जाते हैं और ऐसा देखने के बाद लियोनिदास की सेना घबरा जाती है।
लेकिन यहाँ पर वो फिर भी हिम्मत करके उनसे लड़ते हैं और आखिरकार उन पर हमला करना शुरू कर देते हैं। अब यहाँ पर किंग जारस अपनी हार को देखते हुए अपनी कार में जाकर बैठ जाता है, जिसके बाद वो अपनी कार को एक रोबोट में बदल देता है। अब जैसे ही वो स्पार्टन की तरफ़ हमला करने के लिए आगे बढ़ता है, वैसे ही उस रोबोट के वायर निकल जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी पावर रोक जाती है और वो वहीं पर गिर जाता है। और उसी के साथ उसकी भारी भरकम रोबोटिक बॉडी लियोनिदास के ऊपर गिर जाती है, जिसकी वजह से उसकी सेना के साथ उसकी भी मौत हो जाती है। और दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि वो सिपाही मार्गो के पास पहुँच जाता है और उसे वो चोंच वापस कर देता है और इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।